हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Saurabh. आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सर्दियों में ठंडे पानी से नहाना चाहिए या गर्म पानी से। अधिकतर लोग सर्दियों में यह तय नहीं कर पाते हैं कि उन्हें ठंडे पानी से नहाना चाहिए या गर्म पानी से। इस बारे में आयुर्वेद एक्सपर्ट की राय जानकर आपका यह कंफ्यूजन भी दूर हो जाएगा। उत्तर भारत में सर्दियों की शुरुआत हो चुकी है और यह मौसम लोगों को खूब पसंद आ रहा है। एक तरफ जहां लोग इस मौसम का आनंद उठा रहे हैं तो दूसरी तरफ सर्दी जुकाम जैसी परेशानियों का शिकार भी हो रहे हैं। इससे बचने के लिए कुछ लोग गर्म पानी से नहाते हैं और गर्म पानी पीते भी हैं। अधिकतर लोगों में इस बात को लेकर कंफ्यूजन रहता है कि सर्दियों में गर्म पानी से नहाना फायदेमंद होता है या ठंडे पानी से। अगर आप भी गर्म और ठंडे पानी को लेकर कंफ्यूज हैं तो इस बारे में क्या कहते हैं आयुर्वेद एक्सपर्ट जान लेनी चाहिए। इससे आप सर्दियों में खुद को स्वस्थ और तंदुरुस्त रख सकते हैं। पॉइंट नंबर वन, क्या कहते हैं आयुर्वेद एक्सपर्ट। आयुर्वेद में सर्दियों में गुनगुने पानी से नहाना फायदेमंद बताया गया है। गुनगुने पानी से नहाने से शरीर का ब्लड सर्कुलेशन अच्छा होता है और सर्दी व जकड़न की समस्या भी दूर हो जाती है। गुनगुने पानी से शरीर की सफाई बेहतर तरीके से होती है और आप एकदम फ्रेश महसूस करते हैं। ध्यान रखने वाली बात यह है कि पानी ज्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, वरना आपको फायदे की जगह नुकसान हो सकता है। जो लोग त्वचा की किसी बीमारी से जूझ रहे हैं उन लोगों को गर्म पानी का इस्तेमाल करने से बचना चाहिए। ऐसे लोगों को डॉक्टर से सलाह लेने के बाद ही गर्म पानी से नहाना चाहिए। नंबर टू, क्या ठंडा पानी नुकसानदायक होता है? आयुर्वेद में ठंडे पानी को भी सर्दियों में नुकसानदायक नहीं बताया गया है। जिन लोगों की इम्यूनिटी मजबूत होती है और उन्हें सर्दी की समस्या नहीं है वे ठंडे पानी से भी नहा सकते हैं। इसके विपरीत जिन लोगों की इम्यूनिटी वीक होती है और उन्हें जल्दी सर्दी लग जाती है तो ऐसे लोगों को ठंडे पानी से परहेज करना चाहिए। कुल मिलाकर यह लोगों की health के ऊपर डिपेंड करता है कि वे किस तरह के पानी से स्वस्थ रहते हैं। नंबर थ्री, क्या सर्दियों में गर्म पानी पीना चाहिए? आयुर्वेद में गुनगुना पानी को सेहत के लिए बेहद फायदेमंद बताया गया है। गुनगुना पानी पीने से शरीर में जमा फैट बाहर निकलता है और शरीर स्वस्थ रहता है। हर मौसम में गुनगुना पानी पीना फायदेमंद होता है और सर्दियों में खासतौर से गर्म पानी पीना चाहिए। सर्दियों में बीमारी से बचने के लिए हर दिन एक्सरसाइज और अच्छी सेहत के लिए अच्छी डाइट लेनी चाहिए। इस मौसम में डाइजेशन सिस्टम बेहतर हो जाता है और आप हैवी खाना भी आसानी से पचा सकते हैं। नंबर फोर, खाने के तुरंत बाद नहाना नुकसानदायक है। आयुर्वेद में बताया गया है कि हर व्यक्ति को खाना खाने से पहले ही नहाना चाहिए। किन्हीं कारणों से ऐसा नहीं हो पाता है तो खाना खाने के कम से कम दो घंटे बाद ही नहाना चाहिए। खाने के बाद तुरंत नहाने से डाइजेशन सिस्टम बिगड़ सकता है और आपको जॉइंट पेन की समस्या हो सकती है। खाना खाने के तुरंत बाद ही एक्सरसाइज करने से भी हमें बचना चाहिए। तो कुल मिलाकर यह लोगों की स्वास्थ्य पर निर्भर करता है कि वे किस पानी से स्वस्थ रह सकते हैं। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।